Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी ने दिल्ली के कच्ची कॉलोनी में रहने वाले हजारों लोगों को दी है बड़ी राहत। दरअसल ये राहत है बिजली का मीटर लगवाने को लेकर। दरअसल जो एनओसी की ज़रूरत होती थी, उस एनओसी की ज़रूरत को दिल्ली के मुख्यमंत्री ने ख़त्म कर दिया है। इस वक्त हम मौजूद हैं चंद्र विहार इलाके में और यहाँ के लोगों से जानते हैं कि जो ये राहत है दिल्ली की मुख्यमंत्री की तरफ से कितनी बड़ी राहत है, क्योंकि जब ये एनओसी पहले लागू था तो लोगों को कितनी परेशानी होती थी और अब लोगों को कितनी सुविधा होने वाली है। सबसे पहले अपना नाम बता दें।
मैं सर, मेरा नाम सोहन सिंह है।
जी,
तो मीटरों की समस्या को लेकर मेरे को शायद ठीक ढंग से जो मैं आपको बताऊं तो मीटर जब अप्लाई करने के लिए जाते हैं तो एनओसी की तो समस्या आती आती ही थी, एक साल हो गया इसको। उसके बाद में बीएससी से ओंडम, जिसको ओवरलोड बोलते हैं, ये चंद्र विहार इलाके में वैसे भी कई कच्ची कॉलोनियों में जो है, क्योंकि अब मकान सारे बन चुके हैं, जगह बची नहीं है। ये कहते हैं जी ओवरलोड हो गया, ट्रांसफार्मर लगने की हमें जगह दो। जगह ना गवर्नमेंट उपलब्ध कराती है ना जनता दे सकती है। तो ये तो बीएसएस को अपने आप ही जगह लेनी है, क्योंकि जब उपभोक्ता जो है वो पैसे भी जमा कराता है, उसका बिल भी जो है मनमाना ये लेते हैं, कोई उसकी सुनवाई नहीं है। और आज की डेट में भी जो ये अखबार में आ भी चुका है कि डीडीए ने एनओसी लेना जो है बीएसएस ने बंद कर दिया है, लेकिन आज भी वो जो प्लॉट हैं जिनको टेम्परेरी मीटर भी चाहिए या किसी को अपना पक्का मीटर चाहिए तो उससे भी एनओसी मांगी जा रही है। इसमें कोई इन्होंने अभी तक कोई बंद नहीं करी। आज कल परसों की भी बात बताऊं, एक टेम्परेरी मीटर अप्लाई हुआ था जिसको इन्होंने प्लॉट को डीडीए में डाल दिया है, वो मेरा अपना ही है, मैं आपको बताऊं।
आपको लगता है कि इसमें थोड़ी और सख्ती की ज़रूरत है या अधिकारियों को निर्देश देने की ज़रूरत है?
अब मेरे को तो ये डर है कि एलजी साहब ने पहले लिख दिया कि डीडीए एनओसी नहीं मांगी जाएगी, आज आतिशी बोल रही हैं। तो इस दौरान ये जो इनके लड़ाई झगड़े में जो राजनीतिक के चक्कर में ये जनता पिस रही है। अब इसके बाद मेरे को तो ये डर है कि कभी दूसरा ऑर्डर ना आ जाए कि जी हम मुख्यमंत्री की बात नहीं मानते, एलजी साहब ये ना कह दें, तो परेशानी ख़त्म नहीं हो रही।
एक्चुअल में परेशानी ख़त्म नहीं हो रही।
ये चीज़ है जी, जनता परेशान है।
आप चाहते हैं कि परेशानी
बाकी।
जी, कुछ और लोग हैं, हम उनसे भी बात करते हैं। जी, अपना नाम बता दें।
नमस्कार जी, सरबजीत सिंह मेरा नाम है।
जी सिंह साहब, क्या लगता है कि जो एनओसी की ज़रूरत ख़त्म किया है दिल्ली के मुख्यमंत्री ने, उससे कितना फ़ायदा होगा ऐसी कॉलोनी में रहने वाले लोगों को?
सर अगर इम्प्लीमेंट होगा तो ज़रूर फ़ायदा होगा, ठीक है ना। और मुझे लग नहीं रहा कि जैसे सर बता रहे हैं कि इम्प्लीमेंट तो हो नहीं रहा, ऑर्डर पास करने से कुछ नहीं होना जब तक इम्प्लीमेंट नहीं होगा। आज भी हम लोग जाते हैं मीटर के लिए, महीनों महीनों तक 4-4 महीने धक्के खाते रहते हैं। अभी पीछे भी गए तो वो कहते हैं एनओसी चाहिए जी आपको, लेटर जहाँ भी लिखा हुआ लिखा, कोई नोटिफिकेशन हमारे पास नहीं आया हुआ, ठीक है ना। तो वो तो बहुत ज़रूरी चाहिए, तो उन तक लेटर कौन पहुँचाएगा, हमें तो ये समझ में नहीं आती। क्या जनता को हमेशा भुगतना ही पड़ेगा?
चाहे सरकार किसी की भी हो, उससे कोई मतलब नहीं है, बट नोटिफिकेशन आया तो उसके ऊपर अमल तो हो। यहाँ सालों साल लोगों को मीटर नहीं मिल रहे हैं, फिर वो कहते हैं बिजली की चोरी हो रही है। क्या करेगा आदमी, ठीक है ना। लोगों ने अब गवर्नमेंट ने पास कर दिया कि पार्किंग होनी चाहिए, पार्किंग होगी तो लोग लिफ्ट भी लगाएंगे, अब लिफ्ट लगाएंगे तो मीटर चाहिए, और थ्री फेज़ का मीटर ही नहीं मिलता, क्या करेंगे। आज 4 साल तो हमें हो गए धक्के खाते हुए, तो 4 साल से मीटर ही नहीं मिल रहा। अभी यस, बिल्कुल इम्प्लीमेंट होने पे काम होगा ना।
घोषणा हो रही है, इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा।
बातें तो बहुत बड़ी बड़ी कर देंगे, बट उसके ऊपर इम्प्लीमेंट जब तक नहीं होगा तब तक कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, समस्या वहीं की वहीं रहेगी। तो मेरा मानना तो यह है कि ज़्यादा जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट होना चाहिए, जल्दी से जल्दी किसी को बोलना चाहिए कि भाई आप किसको करवाओ, जब तक करेंगे नहीं तब तक काम होगा नहीं।
कुछ और लोग हैं, हम उनसे भी बात करते हैं। जी, अपना नाम बता दें।
नमस्कार, सुखविंदर सिंह गुल्लू। एक हमारी एक टीम है चंद्र विहार की खूबसूरती, और हम लोग इस क्षेत्र में ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं। और ये जो बयानबाजी हो रही है, इस बयानबाजी के कारण सिर्फ और सिर्फ जनता और डिपार्टमेंट आपस में भिड़ रहे हैं और मज़े ले रही है BSES। क्योंकि जब भी हम आप लोग जब अखबार में, आज की अखबार में भी आया कि ये ऑर्डर हो गया, पर अभी तक वो कहते हैं कि हमें इंटीमेशन नहीं मिली है। पर जब अब उपभोक्ता उनके पास जाता है तो वो उनको ऐसे भगाते हैं, वो किसी लेटर को नहीं मानते, किसी फ़ोन को नहीं मानते। कई लोग, कई केस हमारे एरिया में ऐसे हैं जहाँ पर विकलांग बेचारे परेशान हैं बिना बिजली मीटर के। BSES जैसे मैंने बोला कि BSES मज़े ले रही है, BSES ने हमारे क्षेत्र में कम से कम इंफ्रास्ट्रक्चर पे कोई काम नहीं किया है। अभी भी आप देखोगे तो जो ट्रांसफार्मर है, छोटी छोटी टंकियाँ खंभे पे रखी हुई हैं, और उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने की जो जिम्मेदारी है वो जिम्मेदारी BSES की है। क्योंकि हम मीटर अप्लाई करते टाइम पैसे देते हैं, उसका महीने का रेंट देते हैं, और जब हम उनसे मीटर मांगने जाते हैं तो वो बोलते हैं इधर तो लोड ही नहीं है। जैसे भाई साहब ने बोला ओंडम का चक्कर है, तो वो हमने थोड़ी करना है। अगर मैं किसी बस में जा रहा हूँ तो उसको ड्राइवर चलाएगा ना, हम थोड़ी चलाएंगे। वो कैसे चलेगी, डीजल डलेगा, हवा डलेगी, वो तो ड्राइवर का काम है। तो मेन बात वही है कि हम लोग इन सरकारों के बीच में पिस गए हैं हम लोग, और हमारी कोई सुनवाई नहीं है। BSES एक भी स्ट्रीट लाइट नहीं जलती है हमारे यहाँ पर, और इसको लेके भी कोई भी मतलब घटना हो सकती है। मतलब बिजली से तो हम इतने परेशान हैं कि ग्राउंड लेवल पे कोई काम नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ बयानबाजियाँ हो रही हैं, सिर्फ और सिर्फ बयानबाजी। आप देखिए किसी भी खंबे पे कोई लाइट नहीं है, बुरा हाल, सारी तारें लटकी हुई हैं, कोई भी हादसा हो सकता है।
तारें लटकी हुई हैं, बिल्कुल तारें नीचे लटकी हुई हैं।
और इधर ऐसे हादसे मतलब करीबन रोज़ ही होते हैं। कभी कोई तार गई कि किसी को करंट लग गया, रात को चैन स्नैचिंग होती है। तो ये सारा का सारा जो जड़ में जो सिस्टम बैठा हुआ है वो सिस्टम काम नहीं करने दे रहा, और इस बयानबाजी का जो फ़ायदा है सिर्फ और सिर्फ BSES को हो रहा है। धन्यवाद।
तो देखिए, ये साफ तौर पर जो है सो चंद्र विहार के लोगों का ये कहना है कि सरकार ने तो एक आदेश पारित कर दिया, सीएम ने, इससे पहले एलजी साहब ने किया था, लेकिन जो कंपनी है उसकी मनमानी अब भी जारी है। कुछ और लोग हैं, हम उनसे बात करते हैं। जी, अपना नाम बता दें।
मैं अशोक शर्मा।
जी, क्या लगता है शर्मा जी, जो एनओसी की ज़रूरत खत्म करने,
देखो असलियत में क्या है, ये अब आगे चुनाव, 2-3 महीने बाद चुनाव है। अब ये घोषणा कब है, घोषणा करे जाएंगे। पहले ये कहते थे कि एलजी नहीं करने दे रहा, फिर बाद में कहते जी हम घोषणा कर रहे हैं। अभी इन्होंने कहा 15-15 करोड़ रुपए हम एमएलए को देंगे। जब टाइम पीरियड निकल गया जब बता रहे हो क्या 15-15 करोड़ रुपए? या आप बीएसएस के मीटर की एनओसी घोषणा कर रहे हो, बीएसएस तो आपके अंडर है, तो मीटर क्यों नहीं लग रहे? मीटर लग ही नहीं रहे। डीडीए की परमिशन दो, इसकी परमिशन दो, पड़ोसी की दो, ऊपर की नहीं, ऐसे टालम टोल कर देते हैं, उसके देते नहीं। आपके जनता ने ठान लिया कि जो एलजी किसका है, एलजी किसी का नहीं होता, हालांकि वो सबका होता है मिला जुला, वो जो है एक तरह से एलजी गवर्नमेंट वो है, लेफ्टिनेंट गवर्नर, लेकिन वो कहते हैं बीजेपी का है। आपके जनता ने ठान लिया आपके एलजी का ही जो कैंडिडेट है, अगर वो कहते हैं एलजी बीजेपी की है तो बीजेपी को ही वोट दे के कम से कम ये टेंशन तो मुक्त हो जाए। बीजेपी कहता है वो, एलजी कहता है उसका है और वो कहता है उसका है। एलजी किसी का नहीं होता, ये एलजी के ऊपर टेप देते हैं। आपके जनता ने ठान लिया कि एलजी अगर बीजेपी का है तो बीजेपी को वोट दे के गवर्नमेंट को ये टेंशन फ्री हो जाएगी। मीटर लगेंगे, एनओसी की जरूरत ही नहीं रहेगी ना। एलजी फिर एक तरफ बैठ जाएगा, फिर बीजेपी, फिर एक सेंट्रल में दोनों डबल सरकार हो जाएगी। जो डबल इंजन वाली सरकार आएगी तो जनता मुक्त हो जाएगी। मैं तो इतनी बात कहना चाहूँगा।
कुछ और लोग हैं, हम उनसे भी बात करते हैं कि इस मसले पर उनका क्या कहना है, वो क्या सोच रखते हैं। जी, अपना नाम बता दें।
हाँ जी, मेरा नाम रंजीत सिंह।
जी, एनओसी की ज़रूरत खत्म करने की घोषणा जो हुई।
एनो घोषणा तो हुई है, लेकिन हमें पूरा विश्वास नहीं कि इलेक्शन के टाइम पे ही जाके ये घोषणा करते हैं। ये करना चाहिए तो पहले करना चाहिए ना। इसलिए तो जो भी है यहाँ पे जनता है वो तो पिस रही है, बिजली नहीं लग रही, मीटर नहीं लग रही, तो आदमी तो परेशान तो है ही है ना। और सफाई भी नहीं हो रही। हम जाते हैं बस हाँ हाँ कर देते हैं, उसके बाद कोई काम नहीं होता।
जी, अपना नाम बता दीजिए।
सुनीता गुप्ता।
जी, क्या लग रहा है?
सब प्रॉब्लम ही है और बिजली का ज़्यादा समस्या है। जब से ये बीजेपी का वो आया है, जब से तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है।
कुछ और लोग हैं, हम उनसे भी बात करते हैं। तो देखिए, साफ तौर पर चंद्र विहार इलाके में जो हमने लोगों से बात की, जो सीएम आतिशी ने एनओसी ख़त्म करने का जो एक सर्कुलर जारी किया, इसको लेकर लोगों का साफ तौर पर कहना है कि एक आदेश तो पारित हो जाता है, लेकिन एक्चुअल में जिस तरह से बीएसईएस जो निजी बिजली कंपनी है उसके अधिकारियों की मनमानी की वजह से लोग अब भी परेशान हो रहे हैं। तो ऐसे में लोगों का साफ तौर पर है कि जो अधिकारी हैं उनको इतना निर्देशित किया जाए कि लोगों को एक्चुअल में जो एनओसी की ज़रूरत के लिए अभी भी धक्के खाने पड़ते हैं, साथ ही कुछ और समस्याओं के बारे में लोगों ने यहाँ बताया, उसको ख़त्म किया जाए, तभी ग्राउंड पर लोगों को इस एनओसी को ख़त्म करने का जो आदेश सीएम आतिशी की तरफ से किया गया है उसका फ़ायदा मिलेगा। मनोरंजन कुमार, दिल्ली तक।